Hello and welcome to my channel Desified Ummey. Today I will discuss with you guys another CAS related update. Quickly मैंने सोचा आप लोगों को update कर दूं। तो अभी भी बहुत सारे students ऐसे हैं जो september intake के लिए अपने CAS letters का wait कर रहे हैं। Although अब बहुत कम time रह गया है, but अभी क्या हो रहा है कि वो स्टूडेंट्स मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं कि हमने 3 महीने पहले हमें ऑफर लेटर मिला था और अभी तक हमारा कैस नहीं आया या कैस ड्राफ्ट कैस या कैस डाटा चेक भी नहीं आया है। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट्स के लिए अब कैस लेटर का प्रोसेस होना हाईली अनलाइकली है। आप लोगों को मैं यही रिकमेंड करूंगी कि आपने अगर कोई फीस वगैरह पे की थी यूनिवर्सिटी को तो आप यूनिवर्सिटी से उसके रिफंड का या डेफरमेंट का आप उनसे पूछें, because अब आप लोगों के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। लेकिन तमाम वो स्टूडेंट्स के जो कैस लेटर के प्रोसेस में इनसे 2-3 स्टेप आगे हैं इन बच्चों से, और जिन्होंने अब अपना कैस डाटा चेक दिया हुआ था या जो बिल्कुल फाइनल स्टेजेस में थे कैस लेटर लेने के लिए, उन स्टूडेंट्स को ईमेल्स आना शुरू हुई हैं यूनिवर्सिटी की तरफ से। I have received 2-3 students जिन्होंने मुझे इंस्टा पे मैसेज किया है, कमेंट सेक्शन में मुझसे कॉन्टेक्ट किया है कि हमें यूनिवर्सिटी ने ये बोला है कि हमने आपको कैस वेटिंग लिस्ट पे डाल दिया है और हम आपको इस महीने के एंड तक यानी कि 31 तक या फिर सितंबर की शुरू की 2-3 तारीखों तक, मतलब कि नेक्स्ट वीक में हम आप लोगों को फाइनल आउटकम बता देंगे कि आया हम आपको कैस इशू कर रहे हैं या नहीं। अब वो कौन से स्टूडेंट्स हैं जो कैस वेटिंग लिस्ट पर शिफ्ट हो रहे हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ऐसे तमाम स्टूडेंट्स कि जिनका केस स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं था या जिन्होंने पहले जब एप्लीकेशन जमा कराई उस वक्त ध्यान से अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं किए, वो तमाम स्टूडेंट्स जो हैं वो कैस वेटिंग लिस्ट में चले गए हैं। जैसे मुझसे जिन स्टूडेंट्स ने राब्ता किया उनमें कुछ ऐसे हैं कि जिन्होंने अपनी फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स पूरे सबमिट नहीं कराए, कुछ एक आधा डॉक्यूमेंट जिनका मिसिंग था यूनिवर्सिटी ने उनसे मांगा, उन्होंने टाइम पे सबमिट कराया या नहीं कराया, बहरहाल कुछ डॉक्यूमेंट की वजह से उनके केस में डिले आया और अब वो कैस वेटिंग लिस्ट पर शिफ्ट हो गए हैं। तो अब उनका जब तक उन्होंने यूनिवर्सिटी ने रिक्वेस्ट किया है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स पूरे करें हमें एज सून एज पॉसिबल ताकि हम आपके लिए आउटकम देखें, क्योंकि कैस वेटिंग लिस्ट में भी ये नया एक इंट्रोडक्शन है कैस वेटिंग लिस्ट का और ये कुछ यूनिवर्सिटीज इसको इस तरीके से कर रही हैं, सब यूनिवर्सिटीज ने इसको इंट्रोड्यूस भी नहीं किया है। लेकिन अगर आपकी यूनिवर्सिटी ने आपको कोई ऐसी मेल भेजी है तो आप कोशिश करें कि आप अपने documents as soon as possible उन्हें आप पूरा करें जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है, ताकि आपका कैस इशू हो सके। अब इसमें भी कोई गारंटी नहीं है कि आपका कैस इशू होगा, लेकिन फिर भी अभी भी होप बाकी है। आप लोग अभी भी होप कर सकते हैं कि आपका कोई कैस का सीन बन जाएगा, because universities को पता है कि कितना ज़्यादा रश था इस इंटेक में और कितना ज़्यादा मिसमैनेजमेंट हुई है कैस को लेकर। तो यूनिवर्सिटीज़ अब उसको कॉम्पनसेट करने की कोशिश कर रही हैं। और इस चीज़ से मैं आप लोगों को दोबारा से एक मैसेज ये देना चाहूँगी कि वो तमाम स्टूडेंट्स जो अब जनवरी इंटेक के लिए अप्लाई कर रहे हैं या वो तमाम स्टूडेंट्स जिनका सितंबर इंटेक में रिजेक्शन आया है लेटर और अब वो जनवरी के लिए दोबारा से तैयारी कर रहे हैं, प्लीज़ अपने केस को स्ट्रेट फॉरवर्ड रखें। आपका केस जितना सिंपल होगा उतना ही जल्दी और ज़्यादा चांसेस हैं आपके कैस लेटर आने के। स्टूडेंट्स क्या होता है, बाज़ दफ़ा ओवर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं या कम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, कम सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हैं, और दोनों ही सूरतों में आप अपने केस को जानबूझ के कॉम्प्लेक्स बना लेते हो। अगर आपके सारे एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं, आप अपनी सारी मैट्रिक, एफएससी, बैचलर्स तक की आप अपनी सारी डॉक्यूमेंट्स, मतलब कि आप अपनी डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट लगाएं, साथ में आपने आइल्ट्स दिया है तो आप अपना आइल्ट्स का स्कोर लगाएं, उसके साथ आप जो है, और मैं रिकमेंड यही करती हूँ बार बार कि आप अगर आइल्ट्स दे सकते हैं जनवरी इंटेक वाले ज़रूर दे दें, क्योंकि आपको हेल्प आउट होगा, आपके ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्टेंस के, ठीक है। उसके बाद जब आपसे मांगे जाएं फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स कैस इशुएंस से पहले, मतलब जब आपका इंटरव्यू क्लियर होगा, प्री कैस इंटरव्यू, तो यूनिवर्सिटी आपसे फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स मांगेगी, आप उस स्टेज पे अपने फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स जमा कराएं। बहुत सारे स्टूडेंट्स अब मुझे मैसेज कर रहे हैं कि जी हमारे डिग्रीज के ऊपर नाम डिफरेंट लिखा हुआ है, यूनिवर्सिटी ने कैस लेटर पे नाम डिफरेंट लिख दिया। ये सब चीज़ें पहले देखने की होती हैं। अगर आपके स्कूल के या कॉलेज के रिकॉर्ड्स में कोई भी मिस्टेक है तो आप लोग प्लीज़ उसको पहले रिजॉल्व करके उसके बाद आप अप्लाई करें, because ये चीज़ें आपको वीज़ा लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल का बाइस बनेंगी। मुझे ऐसे भी स्टूडेंट्स ने राब्ता किया कि जिन्होंने एडमिशन अप्लाई कर दिया और अब उनका मिड वे जाकर अब उन्होंने वीज़ा फाइल नहीं किया और उनका आइल्ट्स एक्सपायर हो गया। तो ये आपको वीज़ा लेने में इतनी ज़्यादा इससे इशू आएगा, इतना प्रॉब्लम आएगा, because visa officer ने आपके वो तमाम सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देखने होते हैं, चेक करने होते हैं कि वो वैलिड हैं जो आपने at the time of admission university को दिए होते हैं, ठीक है। तो अगर आपने यूनिवर्सिटी को अपना आइल्ट्स दिया है और अब वीजा ऑफिसर देखेगा तो और आइल्ट्स एक्सपायर है, वो आपका वीजा रिजेक्ट भी कर सकता है, चांसेस बढ़ जाते हैं ना, तो आपका केस कॉम्प्लिकेट हो जाता है। कोशिश करें अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स पहले, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स जो है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, आपका आइल्ट्स का रिजल्ट, आपका पासपोर्ट, तमाम चीज़ें रेडी हों, उनमें किसी किस्म की कोई मिस्टेक ना हो। स्पेशली आपके नाम के स्पेलिंग्स के अंदर कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, आपके एड्रेस में कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। जब कैस डाटा चेक आता है आपने उसको अच्छे तरीके से पढ़ना है। प्री कैस जो आता है, मतलब ड्राफ्ट कैस, उसमें कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक दफ़ा अगर आपका कैस गलत इशू हो गया तो आपको वो प्रोसेस दोबारा करने में आपको वो मे बी कहें अब आप अगली इंटेक में आए। तो प्लीज़ आप इस चीज़ को सीरियसली लें। स्टूडेंट्स पहले ध्यान नहीं देते, मिस्टेक्स करते हैं, लूप होल्स छोड़ते हैं और उसके बाद एंड पे वो परेशान होते हैं कि अब हमारा कैस लेटर नहीं आ रहा है, अब हम क्या करें। तो जितना आप अपने केस को सिंपल बनाएंगे उतना ही आपके चांसेस जनवरी इंटेक में बढ़ेंगे कैस लेने के लिए। तो ये एक अच्छी गुड न्यूज़ थी जो कि मुझे आज ही पता लगी एंड I thought आज ही मैं इस पे आपको वीडियो बना दूं कि अभी भी आप अपना होप जो है उसको लूज मत करें। अभी भी चांस है मे बी आपकी यूनिवर्सिटी भी कैस वेटिंग लिस्ट इशू करे और उसमें आपका कैस लेटर आ जाए और आप थोड़ा सा लेट ज्वाइन कर लो अक्टूबर के महीने तक। But universities are now considering it. 3 or 4 students have contacted me through my YouTube comment section and Instagram, and they have told me कि हमें इस तरीके से यूनिवर्सिटी की ईमेल आई है, 31 अगस्त तक का उन्होंने हमें टाइम दिया है और वो फिर हमें डिसाइड करके बताएंगे based on the information we provide के हमें कैस लेटर मिल रहा है या नहीं। तो I hope कि ये आपको एक थोड़ी सी इससे अभी तक जिन बच्चों का नहीं आया है और जो होप कर रहे हैं september intake में आना, उन्हें थोड़ी सी उम्मीद मिली होगी। I wish you all very best of luck और मैं कोशिश करूंगी कि साथ साथ आपको और भी अपडेट्स दूं। आज मैंने वैसे एक और टॉपिक पे वीडियो डालना था, that is about the immigration interview, जो आके यहाँ पर एयरपोर्ट पे आपके साथ क्या क्या कुछ होता है, मुझे बहुत क्वेश्चन आ रहे थे उसके बारे में, तो वो वीडियो भी मैं बहुत जल्द अपलोड करूंगी। अभी आज के लिए आपको मैंने कहा पहले कैस की अपडेट दे दें। So stay tuned, take very good care of yourself, subscribe to my channel, give this video a thumbs up, and I will see you guys in another video. Take care, bye bye.